नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में, आपके साथ मैं पूनम। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने बुधवार को रूस के विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव से मुलाकात की। दोनों के बीच द्विपक्षीय बैठक हुई। इससे पहले जयशंकर ने मंगलवार को मास्को में भारतीय समुदाय के लोगों से मुलाकात की। उन्होंने कहा, दुनिया में सिर्फ भारत रूस के रिश्ते ही स्थिर हैं। इसके अलावा सभी देशों के संबंधों में उतार चढ़ाव आते रहते हैं। रूस में भारतीय समुदाय के लोगों से बात करते हुए विदेश मंत्री ने बात कही। जयशंकर ने कहा, हम मिलिट्री, स्पेस और न्यूक्लियर एनर्जी के मामले में सिर्फ उसी देश के साथ साझेदारी करते हैं जिस पर हमें पूरा भरोसा होता है। भारत रूस के रिश्ते कई मायनों में खास है। अगर 60, 70 या 80 के दशक पर नज़र डाली जाए तो अलग-अलग देशों में कई स्तर पर रिश्ते बने हैं, फिर चाहे वो रूस चीन, रूस अमेरिका, रूस यूरोप हो या फिर भारत चीन, भारत अमेरिका। जयशंकर ने कहा, इन सब में कभी तनाव तो कभी अच्छे रिश्ते हैं। पिछले 70-80 दशकों में रूस और भारत में कई तरह के बदलाव हुए। अंतर्राष्ट्रीय स्तर का राजनीति भी बदली, लेकिन दोनों देशों के बीच का कनेक्शन स्थिर रहा। भारतीय समुदाय से विदेश मंत्री ने कहा, मेरे लिए जो बात दोनों देशों के संबंध को खास बनाती है वो यह है कि 1950 के दशक के बाद पिछले 70-80 सालों में दुनिया में कई बड़े बदलाव आए। सोवियत संघ रूस में बदल गया। भारत ने भी अलग-अलग क्षेत्रों में विकास किया। इस बीच अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में सिर्फ भारत रूस के रिश्ते ही ऐसे हैं जिसमें कोई बदलाव नहीं आया। यह साल ये सातवीं बार है जब भारत रूस के विदेश मंत्रियों के बीच मुलाकात हुई है। इससे पहले जी ट्वेंटी समिट के वक्त भी दोनों नेता मिले थे। तब रूस के राष्ट्रपति की जगह विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव शिखर सम्मेलन में शामिल हुए थे। इसी के साथ बने रहे Asia News India के साथ। धन्यवाद।